Hello guys and welcome to English Learning Camp. आज हम पढ़ने लगे हैं कॉमन spelling मिस्टेक्स के बारे में। आज की वीडियो एक तरह का क्विज है। आपको दो ऑप्शन दिए जाएंगे, आपने ये बताना है कि इस वर्ड का कौन सा spelling ठीक है। वीडियो की जानिब बढ़ते हैं, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहला वर्ड दिया हुआ है एम्बेरस। एम्बेरस, अब इसके दो तरह के spelling दिए। अगर आपने चूज किए हैं ये वाले spelling तो ये ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। एम्बेरस में हम दो दफ़ा आर लिखते हैं और दो दफ़ा ही एस लिखते हैं। यहाँ पे आप एक दफ़ा आर या एक दफ़ा एस नहीं लिख सकते। इस तरह का अगर कुछ करते हैं तो ये दोनों spelling रॉन्ग होंगे। नेक्स्ट वर्ड है ग्रेटफुल। ग्रेटफुल जिसको हम कहते हैं I am grateful to you, मैं आपके बहुत शुक्रगुजार हूँ। तो ये वाले spelling ठीक होंगे या फिर ये वाले spelling ठीक होंगे? आपके पास दो सेकंड का टाइम है। अगर आपने चूज किए हैं ये वाले spelling ग्रेटफुल के तो ये बिल्कुल ठीक है। ग्रेटफुल के ये spelling जो कि अक्सर लोग इस्तेमाल करते हैं ये गलत spelling है। G R A T E F U L वाले spelling इसके correct spelling है। आई एम ग्रेटफुल, जब आपने यूं कहना है तो आपने ये वाले spelling लिखने हैं, ये वाले नहीं लिखना। इसके बाद है वैल्यूएबल। वैल्यूएबल जिसको हम कीमती कहते हैं, तो वैल्यू के spelling तो वी एल यू ई वाले होते हैं। इसके बाद हम एबल लगा देते हैं एक सफिक्स। तो क्या वैल्यूएबल के ये वाले spelling ठीक होंगे या फिर ये वाले spelling ठीक होंगे? अब यहाँ पे जो कंफ्यूजन आती है, वैल्यू के बाद हमने ई हटा देना है और फिर हमने सफिक्स लगानी है। तो यहाँ वैल्यूएबल के ये वाले जो spelling है वो रॉन्ग है। जब आप वैल्यूएबल लिख रहे हैं तो ई हटा दें और फिर यू ए बी एल ई लिखें, ये spelling इसके बिल्कुल ठीक है। इसके बाद है नोटिसेबल। नोटिसेबल, इसके बाद है नोटिसेबल। आपके पास दो सेकंड का टाइम है, आपने ये देखना है कि कौन से spelling ठीक है, ये वाले ठीक हैं या ये वाले ठीक हैं। हम जब भी नोटिसेबल लिखते हैं इसके correct spelling ये वाले यूज़ किए जाते हैं जिसमें हम सी ई लिख रहे हैं। अगर आप यूं करें कि यहाँ पे क्योंकि वैल्यूएबल में ही ई हटा दिया और सी के बाद नोटिसेबल में भी हटा दें तो ये रॉन्ग spelling कंसीडर किए जाते हैं। नोटिसेबल के correct spelling ये वाले हैं। इसके बाद है इंडिपेंडेंस। इंडिपेंडेंस आज़ादी। अब इंडिपेंडेंस के क्या ये वाले spelling ठीक होंगे या फिर ये वाले spelling ठीक होंगे?
अगर आपने इंडिपेंडेंस के ऊपर ए वाले spelling चूज किए हैं तो ये इसके रॉन्ग spelling है। इंडिपेंडेंस में अब देख लें नीचे कहीं पे भी ए नहीं आ रहा है, तो इंडिपेंडेंस के correct spelling ई वाले हैं। ए वाले spelling चाहे बोलने में हमें लग रहा है कि इंडिपेंडेंस ए आ रहा है, लेकिन इसके सही spelling ई वाले हैं। इसके बाद है क्वेश्चनियर। क्वेश्चनियर, अब इसके ये वाले spelling ठीक होंगे या फिर ये वाले spelling ठीक होंगे। अब ऊपर जो spelling दिए हुए इसमें क्वेश्चन के बाद सिंपल ए आर लगा दिया गया। अब इसमें जो ऊपर spelling दी है इसमें सिंपल क्वेश्चन के बाद ए आई आर लगा दिया गया, लेकिन आप जब वर्ड कर रहे हैं क्वेश्चनियर तब यहाँ पे दो दफ़ा इनका इस्तेमाल किया जाता है और यही बेसिकली इसमें कंफ्यूजन आती है। क्वेश्चनियर में हम एक दफ़ा वाला एन इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, हम दो दफ़ा एन इस्तेमाल कर रहे हैं। स्टेशनरी, स्टेशनरी, अब स्टेशनरी का कौन सा spelling ठीक होगा, ये वाले spelling ठीक होंगे या फिर ये वाले spelling ठीक होंगे। बेसिकली स्टेशनरी का अगर वर्ड देखें तो ये दोनों spelling ही ठीक है, spelling में मिस्टेक नहीं है। अब ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा मीनिंग कन्वे करना चाह रहे हैं। क्या आपका स्टेशनरी से मतलब ये कॉपी पेंसिल वाली ये वाली स्टेशनरी है, या स्टेशनरी से आपका मतलब कोई चीज़ जो कि स्टॉप है, जिस तरह कोई व्हीकल है, कोई गाड़ी है, वो मूव नहीं कर रही है तो वो स्टेशनरी है। अगर आप पेंसिल इरेजर वाली स्टेशनरी की बात कर रहे हैं तब आप ई वाला स्टेशनरी इस्तेमाल करते हैं। ये बहुत कॉमन मिस्टेक है, इसमें अक्सर कंफ्यूजन हो जाती है। स्टेशनरी जो ए के साथ आ रहा है इसका मतलब है कि गाड़ी कोई चीज़ जो मूव नहीं कर रही है, रुकी हुई है। ये वाले स्टेशनरी का मतलब बुक्स, पेंसिल, इरेजर उस तरह वाले के मीनिंग में आता है। इसके बाद है ट्रांसलेटर। ट्रांसलेटर, तो अब इसका ये वाले spelling आएंगे कि ये वाले spelling आएंगे। अब इसके एंड पे लेटर का वर्ड तो आ रहा है, तो आप में से जिन्होंने ये वाले spelling चूज़ किए हैं उन्होंने बिल्कुल सही ऑप्शन चूज़ की है। ट्रांसलेटर के correct spelling ये वाले हैं, ये spelling इसके रॉन्ग है। आपने इस वर्ड पे नहीं जाना कि इसके एंड पे लेटर का वर्ड आ रहा है। इसके बाद है गवर्नर। गवर्नर, अब ये वाले spelling इसके ठीक होंगे या फिर ये वाले spelling ठीक होंगे, क्योंकि इसके दोनों स्पेलिंग्स में ही बहुत कंफ्यूजन आती है कि एंड पे ई आर आएगा या फिर ओ आर आएगा। तो अगर हम गवर्नर का spelling लिख रहे हैं तो इसमें ओ आर वाले spelling जो है ये बिल्कुल correct spelling है, इसमें हम ई आर नहीं लिख सकते।
नेक्स्ट वर्ड है थीफ। थीफ। अब थीफ के spelling में कंफ्यूजन कहाँ पे आती है? यहाँ पे। अब ये ई आई वाला आएगा या फिर आई ई वाला आएगा? तो अगर आप में से किसी ने इसके ये spelling चूज किया है तो ये spelling इसके रॉन्ग है। थीफ के correct spelling होते हैं T H I E F, thief. Beginning. Beginning. Beginning का मतलब होता है कोई शुरुआत। अब क्या बिगनिंग के ये spelling ठीक है या फिर ये वाले spelling ठीक है? आपके पास दो सेकंड का टाइम। अगर आपने बिगनिंग के ये वाले spelling चूज किए हैं तो आपने बिल्कुल सही spelling चूज किया है। बिगनिंग में हम आई के बाद दो दफ़ा एन का इस्तेमाल करते हैं, तो अगर हम I N I N G वाले spelling लिख रहे हैं तो ये spelling इसके रॉन्ग है। बिगनिंग का spelling ये वाले ठीक है। इसके बाद है करिकुलम। करिकुलम निसाब को कहते हैं। तो इसके क्या ये वाले spelling ठीक है या फिर ये वाले spelling ठीक है? तो अगर आपने इसके ये वाले spelling चूज किए हैं तो बिल्कुल ठीक spelling चूज किए हैं, करिकुलम। इसमें सी के बाद भी यू आना है और एल के बाद भी यू आना है। इसके बाद है टुमारो। टुमारो, तो टुमारो क्या डबल एम वाला होगा या सिंगल एम वाला? क्या इसमें डबल आर आएगा या सिंगल आर आएगा? तो टुमारो के correct spelling क्या है? इसमें हम डबल आर लिखते हैं, डबल एम नहीं लिखते हैं। Tomorrow, T O M O double R O W, tomorrow. तो इसके डबल आर वाले spelling ठीक है, टुमारो में डबल एम नहीं आता। इसके बाद है बैलून। बैलून, अब बैलून के कौन से वाले spelling ठीक होंगे, ऊपर वाले या नीचे वाले? तो बैलून के ये नीचे वाले spelling बिल्कुल सही है। अगर आप सिंगल वाले लिख रहे हैं ना फिर ये spelling गलत है। तो बैलून के correct spelling है B A double L double O N. Forty. Forty common mistake. अब हम ये वाला spelling लिखेंगे या फिर हमें यू निकालना पड़ेगा, क्योंकि बोलने में दोनों फोर्टी ही बन रहे हैं। जब हम फोर लिखते हैं तो हम यही spelling यूज़ करते हैं ना, F O you are four. तो क्या हम फोर्टी भी फोर से बना सकते हैं? ऐसा नहीं है। जब हमने फोर्टी लिखना है तो हमने यू को निकाल देना है, F O R T Y forty. हमने इसके ये वाले spelling लिखना है। ये नहीं हो सकता हम फोर लिख रहे हैं क्योंकि हम उसमें यू लिख रहे हैं तो हम फोर्टी में भी यू लिखें। फोर्टी लिखते हुए यू नहीं आता।
अननेसेसरी, अननेसेसरी, अननेसेसरी के कौन से spelling ठीक होंगे, सिंगल एन वाले या फिर डबल एन वाले? तो जब हम अननेसेसरी लिख रहे हैं यहाँ पे हम डबल एन का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे याद रखने वाली बात है डबल एन का और डबल एस का इस्तेमाल किया जा रहा है। ऊपर भी डबल एस लिखा हुआ है लेकिन यहाँ पे एन भी दो दफ़ा आएगा और इसी वजह से यहाँ पे कंफ्यूजन आ जाती है। अननेसेसरी ये वाले spelling ठीक होंगे। लूज, एक लूज है L double O S E loose, एक लूज दिया हुआ है L O S E loose. तो अब इसके कौन से वाले spelling ठीक होंगे? बेसिकली इसके दोनों spelling ही ठीक है, बोलने में दोनों लूज ही आएंगे। अब यहाँ पे डिपेंड करता है कि आप क्या मीनिंग कन्वे करना चाह रहे हैं। इस वाले लूज का मतलब होता है ढीला है, जिस तरह आपने कोई शर्ट पहनी हुई है और वो आपको बहुत खुली है, लूज है। इस वाले लूज का मतलब होता है गुम हो जाना या खो देना, खोने के, गुम हो जाने के मीनिंग में आती है। तो ये डिपेंड करता है कि आप ढीले होने की बात कर रहे हैं तो आप डबल ओ वाले मीनिंग इस्तेमाल करेंगे लूज़ के। अगर आप गुम हो जाने या खो जाने वाले का मीनिंग इस्तेमाल कर रहे हैं तब आप L O S C loose इस्तेमाल करेंगे। I always lose my money, मैं हमेशा अपनी रकम खो देती हूँ। जब मैंने ये कहना है तो मैं यहाँ पे एल ओ एस सी वाला लूज़ इस्तेमाल करूँगी, यहाँ पे L double O S C वाले लूज़ का कोई काम नहीं है। I always lose my money. इसके बाद है राइटिंग। राइटिंग, अब राइटिंग में जो बेसिकली प्रॉब्लम आती है, जब हम रिटर्न लिखते हैं तो हम spelling ये वाले लिखते हैं W R I double T E N, written के हम ये spelling लिखते हैं ना, तो क्या राइटिंग में भी हम डबल टी लिख सकते हैं? ऐसा नहीं है, राइटिंग में हम हमेशा सिंगल टी का इस्तेमाल करते हैं, डबल टी सिर्फ रिटर्न में आता है, राइटिंग में नहीं आता। I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही हो और यहाँ से आपने कुछ ज़रूर सीखा हो। वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.